नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शान और आप देख रहे हैं S R news Gujarat.
Diwali में त्यौहार के कारण बाजार में खरीदी के लिए हुई भीड़ की वजह से कोरोना का संक्रमण बढ़ा और गुजरात सरकार की ओर से पूरे अहमदाबाद में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए शुक्रवार रात नौ बजे से सोमवार सुबह छः बजे तक सत्तावन घंटे का कर्फ्यू घोषित कर दिया गया। अहमदाबाद का ये वो इलाका है रतनपोल, जहाँ दिन भर त्योहारों के हिसाब से और शादी के हिसाब से खरीदी की पूरी भीड़ बनी रहती थी। यहाँ पूरा सन्नाटा दिख रहा है। यहाँ से दिन में अगर गाड़ी निकालनी हो तो यहाँ से तुम गाड़ी भी निकाल नहीं सकते। वहाँ से हम इको वान पूरी निकाल के बाहर निकले हैं। और ये वो इलाका है गांधी रोड, फुहारा इलाका, जहाँ रोड जाना पूरी भीड़ जमी रहती है। वहाँ कर्फ्यू की वजह से आज सन्नाटा दिख रहा है। अब हम आपको गांधी रोड के इलाके से होते हुए तीन दरवाजे ले चलते हैं, जहाँ दिवाली के त्योहारों में और शादी की वजह से बहुत भीड़ जमा हुई थी और कोरोना का संक्रमण बढ़ा, उसकी वजह बताई जा रही है। आज उसी जगह पर पूरे तीन दरवाजे इलाके में कौवे उड़ते नजर आ रहे हैं।
વીડિયો ઉતારે. તમે બતા શકો આ ત્રણ દરવાજો આવે એટલે ઐતિહાસિક એક કહેવામાં આવે.
ये तीन दरवाजे का वही इलाका है जहाँ दिवाली के त्योहारों में पूरी भीड़ जमा रहती थी, जहाँ चलने को भी जगह नहीं मिल रही थी। आज वहाँ सन्नाटा नज़र आ रहा है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखकर और ये सन्नाटा देखकर गुलजार साहब की एक नज़म याद आ गई। बेवजह घर से निकलने की ज़रूरत क्या है, मौत से आंखें मिलाने की ज़रूरत क्या है, सबको मालूम है बाहर की हवा कातिल है, यूं ही कातिल से उलझने की ज़रूरत क्या है। एक नेमत है ज़िंदगी, उसे संभाल के रख, कब्रिस्तान को सजाने की ज़रूरत क्या है। दिल के बहलाने से बहलाने को घर में ही वजह काफ़ी है, यूं ही गालियों यूं ही गलियों में भटकने की ज़रूरत क्या है। पुलिस कमिश्नर श्री संजय श्रीवास्तव ने बताया कि जाहिरनामा भंग के बदल पुलिस की ओर से दो सौ ताणु लोगों की अटकायत की गई है और मास्क न पहनने की वजह से दो सौ अग्नासी लोगों को दंड किया गया है और 92 गाड़ियां डिटेन की गई है।
बाहर गांव से आने वाले प्रवासी और एयरपोर्ट पर और रेलवे स्टेशन पर फंसे टैक्सी चालकों ने ज़्यादा भाड़ा मांगकर लूट की। रेलवे स्टेशन पर पुलिस द्वारा किया गया बंदोबस्त और प्रवासियों को लाइन में खड़े रखकर अपने अपने रूट पर जाने वाली बस में बैठाकर उनको रवाना किए। गुजरात सरकार ने आज तक अठहत्तर करोड़ रुपए का दंड वसूल किया है, जो एक इतिहास है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने आज लोगों को मास्क पहनकर निकलने की सूचना दी है और अगर मास्क न पहनोगे तो एक हज़ार रुपये दंड पुलिस को देने को तैयार रहने को कहा है। सोमवार सुबह छः बजे से पूरे अहमदाबाद में कर्फ्यू हटा दिया गया है। कल रात को नौ बजे से सुबह छः बजे तक गुजरात के चार सिटी में कर्फ्यू जारी रहेगा। सूरत, बड़ौदा, अहमदाबाद और राजकोट में पुलिस कर्फ्यू का कड़क में कड़क अमल करवाएगी। सभी लोगों को घर में रहने की सूचना दी गई है। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने अहमदाबाद की जनता का बार बार अभिवादन किया, क्योंकि कर्फ्यू में लोगों ने उसका अमल किया और ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाहर नहीं निकले, इसके लिए बार बार अभिवादन किया है। अहमदाबाद के टोल नाकों पर और कई जगह पर पुलिस चेकिंग जारी रही और बगैर कारण निकलने वालों पर दंडात्मक कार्यवाही की गई है। पुलिस की कार्यवाही जारी रहेगी। अगर आप बगैर काम के बाहर निकलोगे तो, अगर योग्य कारण होगा और आपके पास आई कार्ड होगा तो आपको जाना दिया जाएगा। S R NEWS GUJARAT आपको अनुरोध करता है, आप बगैर मास्क पहने और सैनिटाइज किए बगैर बाहर न निकले और सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें ताकि कोरोना कोरोना के संक्रमण से बचे। शाबानअली हाडकिया, S R NEWS GUJARAT के लिए।
આરજી દેસાઈ, પોલીસ ઇન્સ્પેક્ટર, કાલુપુર. અ, જે કોરોના સંક્રમણના લીધે જે ટ્રેનોમાં આવતા મુસાફરોને અ, પોતાના વિસ્તારમાં જ્યાં રહેતા હોય ત્યાં પહોંચાડવા માટે એએમટીએસ સાથે સંકલન કરી એએમટીએસ માટે એએમટીએસ તરફથી મફત સેવા શરૂ કરવામાં આવે છે અને અલગ અલગ વિસ્તારોમાં અલગ અલગ બસો દ્વારા મુસાફરોને પહોંચાડવામાં આવે છે. તેમજ મુસાફરોમાં સોશિયલ ડિસ્ટન્સિંગ જળવાય તે માટે પોલીસે બંદોબસ્ત ગોઠવ્યો છે. તેમજ અલગ અલગ રૂટના માણસો જે હોય એમને લાઇનસર ઊભા રાખી અને એનાઉન્સર એનાઉન્સમેન્ટ મારફતે એમને પોતપોતાના વિસ્તારમાં પહોંચાડવામાં આવે છે. હા, બસની સેવા છે. જ્યાં સુધી કર્ફ્યુનો સમય છે ત્યાં સુધી આ બસ સેવા ચાલુ રહેશે.
नमस्कार, मैं हूं रवि दुबे और आप देख रहे हैं S R news Gujarat. Like, subscribe and share.
अगर आपको हमारी बताई गई खबरें अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारी S R news Gujarat channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि हम सदा आपसे जुड़े रहें और आप तक नई नई खबरें पहुंचाते रहें।